हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C twenty plus Android mobile phone में आप जो है do not disturb setting को आना यूज़ कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और ये do not disturb setting जो है काम कैसे करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा साउंड का, साउंड पे सिलेक्ट करना है। अब साउंड के इस पेज में आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा do not disturb का, इसे सिलेक्ट करना है। अब ये do not disturb का पेज ओपन होगा ना, इसमें आपको सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलेगा टर्न टर्न on now का, इसे आपको सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो आपकी do not disturb setting जो है ना enable हो जाएगी, यानी कि on हो जाएगी। अब देखिए सेटिंग on होने के बाद काम कैसे करती है, आपके मोबाइल फ़ोन पर कभी भी जो है ना नोटिफिकेशन और आपका इनकमिंग कॉल आपके मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर आपको दिखाई नहीं देगा, नहीं आएगा, ठीक है। तो जब आप इस सेटिंग को off कर देंगे ना, तो किसी ने अगर आपको कॉल किया भी है, इनकमिंग कॉल आपको किया भी है, तो आप उसका मिस कॉल का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे रिसीव हो जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है ना इस तरीके से काम करती है, do not disturb setting, ठीक है। अब मैं आपको इसका एक दूसरा तरीका भी बता देता हूँ कि आप इस सेटिंग में आए बगैर इस सेटिंग को कैसे यूज़ कर सकते हैं। देखिए आपके स्टेटस बार में भी इसका एक आइकन होता है do not disturb का, मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे ये वाला, ये आप देख सकते हैं do not disturb का एक आइकन है, यहाँ से आप इसे डायरेक्ट on कर सकते हैं और इसे off कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको दो तरीके बता दिए do not disturb setting को यूज़ करने की, ठीक है। अब मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को ना अपने मोबाइल फ़ोन में आप शॉर्टकट तरीके से कैसे ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या होगा, ये जो आपके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज है इसे आपको फिर से ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा सर्च सेटिंग का, इसे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है do not disturb, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है आपको पूरा यहाँ पे टाइप कर देना है, तो आपको नीचे ये ऑप्शन शो हो जाएंगे do not disturb के, ठीक है। तो आपको यहाँ पर जो है ना do not disturb का ये वाला ऑप्शन सिलेक्ट करना है जिसके नीचे साउंड साउंड लिखा होगा, साउंड do not disturb, ठीक है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है सेटिंग को ढूंढने का।